हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज बहुत ही अलग सा लंच बनाया था, तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। मैंने लौकी के एकदम करारे से पराठे, एक यूनिक सी लहसुन की चटनी और Stuffed Capcicum बनाया था। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाया है। तो सबसे पहले मैंने आधी लौकी ले ली है और उसको मैंने छील लिया है। यहाँ पर मैं दो जनों के खाने की प्रिपरेशन कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा लोगों की प्रिपरेशन करनी है तो उसके अकॉर्डिंग आप ले लें। तो यहाँ पर मैंने कद्दूकस ले लिया है। इसका जो बड़ा वाला साइड होता है वहाँ से आपको नहीं करना है कद्दूकस, जो मीडियम साइड होता है वहाँ से इस लौकी को इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है। इस साइड से कद्दूकस करने से लौकी का जो कस निकलेगा वो बहुत ही अच्छा सा निकलेगा। बड़ी साइड से जो निकलता है वो अच्छे से स्टफ नहीं हो पाता है पराठे के अंदर और बाहर निकलता रहता है। और इस तरीके से हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। अब इसे मैंने थोड़ा सा नमक मिक्स कर दिया है और इसके बाद मैं इसको 10 मिनट के लिए ढक कर रख दूँगी। इतने हम हमारे आटे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया है और एक चौथाई कप बेसन लिया है। इससे जो पराठे हैं बहुत ही करारे बनते हैं। थोड़ा सा नमक लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और कस्तूरी मेथी ली है। कस्तूरी मेथी बेसन के साथ बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है, इसलिए बेसन के साथ कस्तूरी मेथी का यूज़ ज़रूर किया कीजिए। और अब देखिए यह जो लौकी है उसने पानी छोड़ दिया है। मैं यहाँ पर इसको हाथ से निचोड़ रही हूँ, आप चाहे तो एक कपड़े के अंदर डालकर भी इसको अच्छे से निचोड़ सकते हैं। अब जो लौकी का पानी निकला है ना, उसको चलनी से छान देंगे हम हमारा जो आटा है उसके अंदर, ताकि न्यूट्रिशन सारा हमें मिल जाए लौकी का। और हम कोशिश करेंगे कि उसी पानी से आटा लगा लें। अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा नॉर्मल पानी भी यूज़ कर सकते हैं आटा लगाने के लिए। और आपको एक अच्छा सा सॉफ्ट सा लचीला सा डो लगाकर एकदम रेडी कर लेना है, ताकि हमारे जो पराठे हैं वो भी एकदम अच्छे से सॉफ्ट और करारे बने। आटे के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है मैंने और उसको थोड़ी देर के लिए ढक कर रख देंगे। अब हम जो कद्दूकस की थी लौकी, उसके अंदर थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है, थोड़ा सा अजवाइन डाला है, थोड़ी हल्दी डाली है कलर के लिए, थोड़ा सा हमने जो धनिया पाउडर है वो डाला, लाल मिर्च पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर गरम मसाला डाला है, थोड़ा चाट मसाला डाला है टेस्ट के लिए। आप चाहें तो चाट मसाला नहीं तो अमचूर भी डाल सकते हैं। इन सभी को मिक्स कर लेंगे और इसके ऊपर मैंने हरा धनिया डाल दिया है और थोड़ा सा प्याज डाला है। प्याज से भी इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। सारे इंग्रेडिएंट्स जो है अच्छे से मिक्स कर लेना है अब हमको। दोस्तों एक चीज़ ध्यान में रहे कि अब यहाँ पर नमक बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो लौकी फिर से पानी छोड़ देगी और सारा जो फ्लेवर है वो ख़राब हो जाएगा। अब हम हम Stuffed Capcicum बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कैप्सिकम ले ली है, ये मैं दो जनों के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैंने सिर्फ एक ही कैप्सिकम यूज़ की है। इसका जो बीज का पार्ट है वो इस तरीके से हम निकाल लेंगे और जो इसके सीड्स वगैरह होते हैं अंदर वो भी इस तरीके से हम बाहर निकाल लेंगे। और इसको हम अब तीन पीसेस में इस तरीके से कट कर लेंगे। बहुत ही सुंदर शेप आता है इसका। तो आप लोग भी अगर आपके पास छोटे छोटे कैप्सिकम नहीं है और Stuffed Capcicum आपका खाने का मन है तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। अब हम यहाँ पर एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और उसके अंदर मैं जीरा डाल दूँगी। ऑयल गर्म होने पर थोड़ा सा प्याज डाला है। प्याज को बिल्कुल भूनना नहीं है, हल्का ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, धनिया पाउडर मैं इसमें डाल दूँगी, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे, जीरा पाउडर डालेंगे और अमचूर पाउडर नहीं है तो आप चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। थोड़ी कस्तूरी मेथी भी मैंने इसमें डाल और इन सभी मसालों को मिक्स करने के बाद मैंने पहले से ही जो आलू हैं वो बॉईल करके रखे हुए थे, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है, उसको भी मिक्स कर दिया है। और बॉयल पटेटोज़ हैं, यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू हैं उनको मिक्स कर लिया है इसके अंदर। और हमारा जो Stuffed Capcicum का मसाला है वो बनकर एकदम रेडी हो चुका है। ठंडा होने पर आप उसको इस कैप्सिकम में इस तरीके से भर दे दीजिए। बहुत ही अच्छा लगता है ये कैप्सिकम, ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिएगा। और बहुत ही इजी सी रेसिपी है, तो जब मन करे तब बनाइए और खाइए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये Stuffed Capcicum मेरे तरीके से कैसा लगा। तो इस तरीके से मैंने तीनों कैप्सिकम में आलू जो है वो भर दिया है। आप चाहें तो इसके अंदर आप पनीर वगैरह भी डाल सकते हैं, मैं सिर्फ आलू भर रही हूँ क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है आलू वाला कैप्सिकम जो होता है। अब हम थोड़ा सा ऑयल गरम करके पैन में इसको हम सिम पर पकने देंगे ढककर। अब जितने ये बन रहा है हम हमारी गार्लिक चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 10 से 15 कलियाँ गार्लिक की ली थी, उनको मैंने कद्दूकस कर लिया था। उसके अंदर मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक डाला है और एक बड़ा चम्मच जो ऑयल है वो गरम कर दिया है और वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमारी यूनिक सी जो गार्लिक चटनी है, इंस्टेंट गार्लिक चटनी, वो बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। ट्रस्ट मी दोस्तों, पराठे के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो हमने डो बनाया था पराठे के लिए उसको भी इस तरीके से थोड़ा सा और मसल मसल कर अच्छे से लगा लेंगे। और अब जो कैप्सिकम है वो भी देखिए नीचे से इस तरीके से एकदम पक चुका है, कितना सुंदर लग रहा है रेड रेड सा। तो इसको भी मैं पलट दूंगी और फिर से गैस पर सिम पर पकने के लिए रख दूंगी। और हम पराठे बनाने के लिए एक थोड़ी सी लोई लेंगे, उसको थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और हल्के से हाथ से इस तरीके से बेल लेंगे। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा रख सकते हैं, जितनी स्टफिंग आपको करनी है। इसके बाद मैं दो बड़े चम्मच इसके अंदर जो लौकी का हमने मसाला बनाया था वो भर दूंगी और इस तरीके से इसको पैक करेंगे हमारे जो लौकी के मसाले को आटे के अंदर। तो और ऊपर की जो थोड़ा सा मोटा मोटा पार्ट होता है वो हटा देंगे। और इस तरीके से अगर आप पराठे बनाएंगे तो लौकी का मसाला है वो एक एक कोने में अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा अंदर और बहुत ही अच्छे पराठे बनेंगे। तो ये वाली जो ट्रिक होती है आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा पराठे बनाने की, क्योंकि इस ट्रिक से जो लौकी है वो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलती है आटे आटा फट के, मतलब कईयों का जो पराठा होता है वो फट जाता है, लेकिन इस ट्रिक से बनाएंगे तो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। हल्के हल्के हाथों से उसको इस तरीके से बेल लेना है। एक साइड मैंने तवा गरम करने पहले ही रख दिया था, थोड़ा सा उसमें घी लगाया है। मीडियम फ्लेम पे इस पराठे को मैं सेक रही हूँ। एक साइड से सिक चुका है, थोड़ा सा घी लगा देना है। जित घी आप अपने अकॉर्डिंग तेल या घी लगा सकते हैं, कम या ज़्यादा। और फिर पलट कर दूसरी साइड से भी हम घी लगा देंगे।
और हमारा जो पराठा है लौकी का बनकर एकदम रेडी हो चुका है, क्रिस्पी सा रेड रेड सा पराठा बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मैं एक और पराठा आपको बनाकर दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से एक लोई ले लेनी है, उसमें सूखा आटा लगाना है और उसको हल्के हल्के हाथों से थोड़ा सा बड़ा बड़ा बेल लेना है। इसके बाद दो बड़े चम्मच जो लौकी का मसाला बनाए हैं वो इसके अंदर डाल देंगे हम और इस आटे को चारों तरफ से अच्छे से कचौरी की तरह जैसे अपन बनाते हैं इस तरीके से बंद कर देना है अच्छे से। और इसके बाद इसको थोड़ा सूखा आटा लगा के फिर से हाथ से थोड़ा सा बड़ा करना है, देखिए इस तरीके से। और इसके बाद हल्के हल्के हाथों से जो है इसको बेल लेना है। तो जो हमारा लौकी का मस्त सा पराठा है वो बनकर एकदम रेडी हो जाएगा। बस तवे पर डालिए, घी लगाइए दोनों साइड सिकने पर और अच्छे से लाल होने तक मीडियम फ्लेम पे सेक लीजिए। आपके मज़ेदार से laukikaparatha जो हैं वो बनकर रेडी हो जाएंगे। आप खाइए, अपने परिवार को खिलाइए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको करारे से और यम्मी से laukikaparatha कैसे लगे लहसुन की चटनी और Stuffed Capcicum के साथ। अब एक साइड जो है हमारी जो कैप्सिकम है वो बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा पनीर इसके ऊपर डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास चीज़ है तो आप पनीर की जगह चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया भी इस पर डाल दिया है और पाँच मिनट के लिए इसको ढकने के और पकने दिया और हमारा Stuffed Capcicum बनकर रेडी हो गया है। चलो अब प्लेटिंग की बारी आती है तो हम पराठे रख देंगे, हमारा कैप्सिकम और थोड़ा सा मैंने रायता भी यहाँ पर बना लिया है क्योंकि पराठे के साथ रायता भी बहुत अच्छा लगता है। और इस पराठे के साथ इस चटनी का तो जवाब ही कुछ अलग ही है, तो आप ज़रूर ये सब चीज़ें ट्राई कीजिएगा। और मेरे तो दोबारा से इस रेसिपी को शेयर करने में ही मुंह में पानी आ रहा है देखकर, तो आप लोग भी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपके साथ भी ऐसा हुआ कि नहीं। और देखिए जो पराठे में लौकी है वो एक एक कोने तक अच्छे से पहुंच चुकी है। तो आप भी कोई भी पराठा बनाए इसी ट्रिक से बनाइएगा। और आप लोग कहाँ से मेरी रेसिपी देखते हैं ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और रेसिपी पसंद आए तो ले लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लाती रहूँ। Thank you for watching.